नमस्कार दोस्तों अमेजन हिंडी चैनल पर आपका स्वागत है आज मैं आपको डालचीनी के फाइदे बताऊंगा जिससे आप छोटी छोटी बीमारियों से बचे रहेंगे जन्म के बाद पहला आहार दूद होता है और इसे संपूर नहार का नाम भी दिया गया है क्योंकि इसमें लगभग सभी विटामिन, कैल्शियम और प्रोटीन होते है लेकिन दूद के और भी बहुत सारे फाइदे है जो आपको पता होना चाहिए अगर आप दूद में एक चमच दालचीनी मिला देते है तो आपको इसके अनिक फाइदे होंगे तो चलिए जानते है इसके फाइदे नमब एक, अगर किसी भी इंसान को बालों या स्कीन से संबंधित कोई समस्या है तो उन्हें इसका सेवन करना चाहिए क्योंकि इसमें एंटिबैक्टिरियल गुन होता है जो बालों को और स्कीन को इंफेक्शन से दूर रखता है नमब दो, जिन्हें पेज संबंधी बीमारियां है जैसे खाना पचने में दिक्कत तो उन्हें दूद में दालचीनी पाउडर मिलाकर पीने से इसका बहुत फाइदा होगा साथ ही इस दूद के सेवन से हड्यों को मजबूत होने में भी सहायता मिलती है नमब तीन, अगर आपको राखको नींद आने में दिक्कत होती है तो सुने से पहले दूद में एक चमच दालचीनी पाउडर डालकर रोजाना पिया करे इससे आपको अच्छी मींद आएगी नमब चार, दूद में पहले से केल्शियम की मात्रा जादा होती है जिससे हड्यों में हुने वाले दर्द से आराम मिलता है पर अगर आप उसी दूद में हल्दी मिलाकर उसका सेवन करे तो आपको और भी जल्दी हड्यों के दर्द से आराम मिलेगा पर ध्यान रहे की हल्दी की मात्रा जादा नहो इस बारे में डॉक्टर से परामर्श करें नमब पांच, सुने से पहले दूद का सेवन जरूर करें इससे आपकी बॉड़ी को सभी तरह के प्रोटीन मिल जाएगी और नीन भी अच्छी आएगी और बॉड़ी को आराम भी मिलेगा दोस्तों आपको यह जानकारी कैसी लगी अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए एवन चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद